आज सॉल्व करेंगे SSC chsl का 4 अगस्त शिफ्ट 3 वाला पेपर। पिछली दो शिफ्ट देखी थी, पहली वाली थोड़ी सी आ, मुश्किल थी, दूसरी वाली थोड़ी आसान थी। अब देखते हैं तीसरी वाले के क्या हाल है। तो टाइमर लगा लेते हैं लगभग 15 मिनट का। पहला सवाल, एरर बताना है इसमें। I would have died if he did not dress my wound that day. हाँ, इफ है ना, इफ वाला है मतलब इफ क्लॉज वाले अपने यहाँ पे कंडीशनल सेंटेंस लगेंगे। वुड हैव आ रहा है तो इफ वाले क्लॉज में क्या आना चाहिए, हैड और ड्रेस का पास्ट, ड्रेस्ड, करेक्ट। हैड और ड्रेस्ड, ये दोनों चीजें अपने को यहाँ पे बदलनी पड़ेगी। Option number A. I would have died if he had not dressed my wound that day. अगर उसने ऐसा नहीं किया होता तो मैं मर जाता, मर गया होता। I would have died. Second, fill in the blank. Priya has a very nature and does not accept financial help even from her own parents. Kundan कह रहा है इंडिपेंडेंट, बायस्ड। हाँ, इंडिपेंडेंट यहाँ पे बेटर है, मतलब यहाँ पे उसका नेचर क्या है, इंडिपेंडेंट टाइप है कि दूसरों से मदद वगैरह वो नहीं लेना चाहती है, इवन अपने खुद के पेरेंट्स से भी। बायस होता है किसी चीज़ को लेके आपके मन में पहले से कोई धारणा होना कि नहीं ये तो ऐसा ही होगा, ऐसा कुछ, वो होता है अपना बायस। इम्पार्शियल तो पता है आपको, डिसइंटरेस्टेड भी ठीक है, कुछ टफ नहीं है उसमें। थर्ड, सिनोनिम बताना है एनरोच, एनक्रोच का। इंट्रूड यहाँ पे सही है, है ना। एनक्रोचमेंट होता है सरकारी संपत्ति पे लोग कब्जा कर लेते हैं तो वो हो जाता है एनक्रोचमेंट। इंट्रूड सही है। डिसरिगार्ड ये भी ठीक है, इग्नोर, फॉरगेट, ये तो सब तो आसान है। जम्बल सेंटेंस, हाँ ऑप्शंस दिखा देता हूँ, है ना। एक ही एक ही एक ही सेंटेंस है जिससे शुरू हो सकता है ये। ए से शुरू करेंगे, एक केवल एक ही ऑप्शन में आ रहा है, ऑप्शन नंबर बी में। पहले इसके बारे में बताया, चीता के बारे में, फिर उसके फेस वगैरह के बारे में बताया और उसके बारे में आपने <clears throat> इंफॉर्मेशन दी, लास्ट में कुछ और उसके बारे में बताया। स्टार्टिंग ए से करनी है, ये अपना पहला पॉइंट था पकड़ में आने का। एक ही ऑप्शन है बी। ईडियम बताना है पुल समथिंग ऑफ।
थोड़ा सा ये टफ है। कुंदन को बी लग रहा है, अमर आपको? पुल समथिंग ऑफ देख के ऐसा लगता है कि कुछ निकाल लेने की यहाँ पे बात हो रही है। गेट ऑफ वो तो अलग हो गया, वो सब तो फ्रेजल वर्ब्स हैं। पुल ऑफ समथिंग का मतलब होता है make something happen, option number C. ये वाला इडियम जो है पुल समथिंग ऑफ का मतलब होता है मेक समथिंग हैपन, कि आप बहुत एक अजीब सी एक अजीब सी सिचुएशन में फंसे थे और तुरंत आपको वहाँ से कुछ अपने तिकड़म लगाई कुछ, तो वो होगा यू पुल्ड समथिंग ऑफ। मतलब कुछ आपने वहाँ पे दिमाग लगाया, कुछ चीज़ आपने वहाँ पे ऐसी करी, कुछ करा, वो होता है मेक समथिंग हैपन, तो pull something off. Word by word meaning में ऐसा लगता है कि कुछ खींच कर निकाल लेने की बात है, पर वैसा है नहीं, पर वैसा है नहीं। ईडियम बताना है, गो टू डॉग्स। अमर को बी लग रहा है, डिटेरियोरेट, कौन सा? Fail miserably. Go to dogs का मतलब होता है कि कोई चीज़ खराब हो जाना, तो वो होता है ऑप्शन बी। यहाँ पे ये शॉकिंगली की बहुत ज़रूरत नहीं थी, ज़बरदस्ती उन्होंने लिख दिया, इतना अपने लिए सफिशिएंट था कि कोई चीज़ मतलब वेस्ट जा, जा रही हो, ख़राब होने जा रही हो, तो वो होता है go to dogs. One word substitution, fond of company. Cheerful तो पता है, ग्रेशियस भी ठीक है। ग्रिगेरियस मतलब होता है मिलनसार व्यक्ति, हंसमुख स्वभाव का मिलनसार व्यक्ति वो होता है ग्रिगेरियस। एमिएबल, ये भी फ्रेंडली होता है, फ्रेंडली व्यक्ति होता है, तो ग्रिगेरियस और एमिएबल काफ़ी कुछ क्लोज हैं, पर यहाँ पे ऑप्शन सी की तरफ अपन जाएंगे, ग्रिगेरियस, फॉन्ड ऑफ कंपनी। यहाँ पे बताना है substitution, the child is crying because she can't find her mother. Amar कह रहा है सी। अगर आप सी लगाओगे हैज तो यहाँ पे फिर कैन की जगह कुड करना पड़ेगा, तो सी तो नहीं होगा, डी तो होगा नहीं।
अब यहाँ पे अ चाइल्ड इज क्राइंग करें या फिर द चाइल्ड इज क्राइंग रहने दें, बहुत ज़्यादा कुछ डिफरेंस है नहीं। द चाइल्ड तो कोई पर्टिकुलर चाइल्ड है जो अपनी मदर को नहीं फाइंड कर पा रहा है, तो उसको सेफ रहेंगे अपन, नो इम्प्रूवमेंट। इसके साथ अपन चलेंगे no improvement. The child is crying यहाँ पे ठीक है। इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड, सी में लग रहा है दोनों को, सही है, सी में ही प्रॉब्लम है। करेक्ट कैसे करें उसको? हाँ, आई और ई का प्लेस इंटरचेंज हो गया, H E I N O U S होता है। हीनियस का क्या मतलब होता है? हाँ, जैसे कई जगह पढ़ने को मिलेगा हीनियस क्राइम, तो एक हॉरिबल जघन्य अपराध, यस, वो होता है हीनियस। कैलस क्या होता है? कैलस कठोर, मतलब बहुत ज़्यादा फर्क ना पड़ता हो, वो होता है कैलस। विशियस तो पता ही है आपको, पहले भी आ चुका है, है ना, खराब बुरा होता है विशियस। विकेरियस, एक इसी से जुड़ा एक याद, एक और वर्ड होता है प्रीकैरियस। विकेरियस और दूसरा मतलब उससे अलग वर्ड है प्रिकेरियस। विकेरियस क्या होता है? विकेरियस का मतलब होता है कि जैसे आप सपोज आप कोई मूवी देख रहे हो, तो मूवी में जब कोई सीन चल रहा होता है ना, तो आप उसको फील करने लगते हो। आपके साथ एक्चुअली हो नहीं रहा है वो सब कुछ, लेकिन आप किसी चीज़ को देख के, सुन के या नॉवेल पढ़ के आप कुछ फील कर रहे होते हो, तो वो होता है विकेरियस। प्रिकेरियस क्या होता है? प्रिकेरियस का आ, मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा मतलब सॉलिड नहीं है, सतही तौर पे प्रिकेरियस, वो होता है प्रिकेरियस, सतही तौर पे। एंटोनिम बताना है इंडिग्नेंट का। एनॉयड, अपसेट, पीव्ड, है ना, नहीं पता, ये अपसेट का ही सिनोनिम है, पीव्ड अपसेट का ही सिनोनिम है। तो तीन एक जैसे हो गए, अलग आ रहा है यहाँ पे बी, प्लीज्ड। वैसे ही इंडिग्नेंट का मतलब होता है क्रोधित होना, क्रोध, गुस्सा, इससे संबंधित होता है इंडिग्नेंट। फिर एंटोनिम बताना है हैरोइंग का। आज बहुत टफ वर्ड आ रहे हैं इसमें।
<laughs> अमर कह रहा है सी प्लेजेंट। ये आप बहुत सही कर रहे हो, भले ही आपको ओरिजिनल का मीनिंग नहीं पता है पर आप ऑप्शंस यूज़ करके उसको बता रहे हो, सही बात है, करना भी ऐसे ही है। जरूरी थोड़ी कि एग्जाम में सारे शब्द अपने को पता ही होंगे, अब नहीं पता है तो क्या करें, तो कुछ तो करना पड़ेगा। तो आपकी अप्रोच बिल्कुल सही है। वरिंग स्ट्रेसफुल लगभग एक जैसा है, प्लेजेंट इनका अपोजिट हो गया, रिपीटेटिव पता नहीं यहाँ पे क्या कर रहा है, तो हेरोइंग का यहाँ पे अपोजिट बनेगा प्लेजेंट। बाकी के वरिंग और स्ट्रेसफुल इसका हो जाता है सिनोनिम हेरोइंग। वो क्या बहुत आ रहा है, वो कुछ तो भी पूछ रहे हैं ना, ये बहुत बहुत ज़्यादा यूसेज में आने वाले शब्द ये हैं नहीं, तो उसके पता नहीं बहुत ही ज़्यादा डीप वोकैब जा रहे हैं, कुछ कर भी नहीं सकते हैं इसका। पर यह है कि आपको एक चीज़ अब धीरे धीरे इतनी प्रैक्टिस के बाद समझ में आ रही है कि यार नहीं भी पता है ना तो ऑप्शंस को देखो, कुछ ना कुछ तिकड़म भिड़ा के फिफ्टी फिफ्टी तक तो पहुंच ही जाओगे एटलीस्ट। नेक्स्ट स्पीच चेंज करना है। My friends say that many young people are very active on social media now. से है मतलब यहाँ पे टेंस चेंज नहीं होता अंदर वाले का ना, प्रेजेंट है ये तो प्रेजेंट और फ्यूचर में चेंज नहीं करते, तो सेट वगैरह वाले तो होंगे नहीं, सेट तो यहीं पे हट गया। वर्ब नहीं करेंगे, आर को रिटेन करेंगे, ये चला गया। थर्ड वाला हो सकता है, फोर्थ वाले में आर सेइंग कर दिया, ये भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। My friend say many young people are very active on social media now. Thirteenth improvement बताना है इसमें। The roof is being held up over two stone pillars. Kundan को सी लग रहा है। सेंटेंस का मीनिंग ये जा रहा है कि जो छत है वो दो स्टोन पिलर्स के ऊपर टिकी हुई है। सी तो नहीं होगा, इसका होगा held up by, option D. The roof is held up by two stone pillars. तो वो हेल्ड अप का मतलब होगा यहाँ पे सपोर्टिव का, सपोर्ट का काम कर रहे हैं ये दो स्टोन के पिलर्स रूफ के लिए।
Held up का कई बार दूसरी तरह से भी मीनिंग आता है। ही वॉज हेल्ड अप, तो हेल्ड अप का मतलब होता है किसी काम में वो फंस गया था। हेल्ड अप को दो तरीके से यूज में ला सकते हैं, एक तो सपोर्टिव वाला या फिर किसी काम में किसी व्यक्ति का फंसा हुआ होना, तो वो होता है he is he is held up या he was held up by something something. Jumbled sentences, sequence तो है इसमें, स्टार्ट किससे करें? अमर को ऑप्शन डी लग रहा है। प्रोनाउन यहाँ पे ही, हिम, ही आ रहा है, उसके लिए कुछ नाउन है क्या जो बता रहा हो? हाँ है, अ यंग मैन, तो डी तो होगा नहीं। स्टार्ट स्टार्ट सेंटेंस होगा बी से, सेंटेंस बी से स्टार्ट होगा। On my second visit to, हाँ बी सी तो ऑप्शन में ही नहीं है यहाँ पे। On my second visit to West Africa I met a young man on board the ship, he was going out to take up a job, है ना, यहाँ पे जॉब लेने जा रहा था। ही कन्फेस कि उसको जो है सांप से डर लगता है और मैंने उससे कहा कि ऐसा नहीं होगा। सी लास्ट में आएगा, बी से स्टार्ट करना है, option number A, option number A. तो यहाँ पे ही, हिम और यहाँ पे ही जो आ रहा था ये प्रोनाउन यूज हो रहा है इसके लिए। Fifth, incorrectly spelled word, entreat, entrust, envelope, envoy. Clearly दिख रहा है एनवेलप में प्रॉब्लम है। क्या प्रॉब्लम है? सिंगल एल होता है, यहाँ पे डबल एल जोड़ा हुआ है, एनवेलप। मीनिंग भी देख लेते हैं, अच्छे वर्ड है। एंट्रीट, एंट्रीट, एंट्रीट का मतलब होता है विनती करना, किसी से विनती करना, वो होता है एंट्रीट। एंट्रस्ट तो पता ही है, हाँ। Envoy, he was entrusted with so and so work, मतलब उसके ऊपर उसको ये काम सौंपा गया था या उसके ऊपर ट्रस्ट करके उसे चीज़ सौंपी गई थी, उस तरह से एंट्रस्ट का प्रयोग आता है। एनवॉय, एनवॉय का मतलब, एनवॉय का मतलब होता है राजदूत, एनवॉय का मतलब होता है राजदूत, एम्बेसडर, एम्बेसडर। यहाँ पे बताना है a person who arranges and sells cut flowers.
हाँ, सी होता है अपना बागबानी वाला, हॉर्टिकल्चर, हॉर्टिकल्चरिस्ट, फ्लोरिस्ट होगा एग्जैक्टली, यहाँ पे ऑप्शन डी होगा ना। कई बार सड़क किनारे अपने को जो वो गुलदस्ते वगैरह लेके जो बेचते हैं वो अपने फ्लोरिस्ट कहलाते हैं। सेवनटीन्थ, वॉइस चेंज करना है इसमें, टाइम थोड़ा और बढ़ा लेते हैं। वॉज पुल्ड तो होगा, ये आपने बिल्कुल सही आइडेंटिफाई किया, तो ए हटा देंगे, हैड बीन सी हटा देंगे। अब बी होगा, है ना, क्योंकि डी वाले में तो fireman was pulled out, fireman को थोड़ी बाहर खींचा था, फायरमैन ने मनोहर को बाहर खींचा था। Option B. Fill in the blank, the passenger waited for the local train to arrive. Patiently, उन्होंने पेशेंटली वेट कर रहे थे, सी करेक्ट है। हेस्टिली का क्या मतलब होता है? जल्दबाजी, है ना, haste, H A S T E होता है, हेस्ट जल्दबाजी। मीक, मीक हाँ चुपचाप, नर्म, है ना, दबी हुई आवाज, वो मीक होता है। बाकी तो आपको पता है। सिनोनिम अपेरेंटली, कौन सा? A option. हाँ, अपेरेंट की मतलब जो आ, सामने आपके है, जो दिख रहा है, जो प्रत्यक्ष है, ऐसा कुछ। कंसिडरेबली, अनलाइकली, क्वेश्चनेबली तो नहीं होगा। ऑप्शन ए यहाँ पे क्लोजेस्ट है, ए सही है आपका आंसर। एरर बताना इसमें। At the workshop they were taught how to nail the pieces of wood together to create toys. At the workshop they were taught how to nail the pieces of wood together to create toys. Kundan कह रहा है टू क्रिएट टॉयज में प्रॉब्लम है। अमर, इसमें कोई एरर नहीं है, सब कुछ सही चल रहा है इसमें। At the workshop they were taught how to nail the pieces of wood together to create toys. इस सेंटेंस में कोई ग्रामेटिकल प्रॉब्लम नहीं है। नहीं, इस हाउ से अपने को कंफ्यूज नहीं होना है कि अरे ये तो सवाल पूछ रहा है, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा नहीं है।
क्रिएट वर्ड से आपको लग रहा है कि प्रॉब्लम है, मेक होना चाहिए इसकी जगह ऐसा, टू मेक टॉयज भी होता है, तो क्रिएट टॉयज, अब क्रिएट के बारे में बहुत ज़्यादा तो यहाँ पे अपन इसमें डिबेट नहीं कर सकते हैं। मेक टॉयज करेक्ट है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्रिएट टॉयज यूसेज में ठीक है, ग्रामेटिकल ऐसी कोई बहुत बड़ी गलती दिख नहीं रही क्योंकि और तो pieces of wood together to create toys, no error यहाँ पे ठीक है। क्लोज टेस्ट, पहला, पहले तो रीड करेंगे, पहले पूरा रीड करेंगे फिर ऑप्शंस को ट्राई करेंगे, है ना। इजी थोड़ा सा, सीक्वेंस बढ़िया, सीधी सीधी सीक्वेंस है। चलो पहले में ना ये कोई व्यक्ति है, इसके बारे में पूरा बता रहे हैं कि क्या हुआ, कैसे हुआ, क्या कहाँ कहाँ वो गया। पास में सब कुछ चल रहा है, वॉज लगाएंगे पहले में, ठीक है। When he was about eleven. Second, headed to, correct, headed to West Indies की तरफ वो लोग जा रहे थे, या वेस्ट इंडीज वो जा रहे थे। थर्ड, पीरियड करेक्ट है, though he spend a brief period in the state of Virginia, period यहाँ पे सही है, पीरियड मतलब short amount of time. Fourth, was spent correct है, मच, हाँ, much of much of his time was spent serving on so and so. आखिरी सवाल, शिप्स है ना, नेवी वगैरह की सब कुछ बात हो रही है, तो यहाँ पे शिप्स।